गुर्णी स्टुडेंट्स हाव यह तुड़े आपको राश्टियद्वज के तिरंगे के बारे लिए सब कुछ पता होना चाहिए कि इसकी लैंट बिट कितनी है और यह कितने अनुपार्थ का है ठीक है लैंट बिट इसकी कितने अनुपार्थ की है और इसमें कितने कलर है और यह कलर किस किस चीज के पर ठीक होते है यह सब कुछ आपको बाते पता होने चाहिए ओके अभी मैं आपको समझाती हूँ जो हमारा नैशनल फ्लैग है वो कितने रंगों से मिलके बना है तीन सबसे जैसे पहले है सफ्रोन जो है केसरिया वाइट सफेज ग्रीन हरारन it shape is rectangular with the ratio of length and width 3 is 2 इसकी shape कैसी होती है flag की shape कैसी होती है rectangular जो की आयटकार हिंदी में इसको बोलते है और जो length और width का अनुपात कितना है 3 अनुपात 2 है it has 3 parallel strips of circumel white and green इस ये जो फ्लैग है हमारा ये तीन रंग की पटियों से मिलकर बना है ये स्टुडेंट इन विच सप्रोन इस अरेंज एड़ टॉप जो सप्रोन कलर है वो कहा है सबसे टॉप में है, सबसे उपर है ये पता होना चाहिए आपको की कौन सा कलर उपर होता है ये वाइट इन दा मिडल वाइट कहां पर है, मिडल में है जो सफेद रंग है इसके बीच में है और ग्रीन कलर एड़ बोटम जो ग्रीन कलर है वो फ्लैग में सबसे नीचे होता है ये स्टुडेट अब मैं आपको बताऊंगी कि ये जो हमारे रंग है केसर या सफेद हरा ये किस चेज़ के प्रतीक होते है ठीक है, ये सबसे टॉप में क्या है सफरोन कलर सफरोन कलर सिंबलाइजिस ब्रेवरी एन सेक्रिफाइज सफरोन कलर जो होता है बहादरी और त्याग का प्रतीक होता है white color truth and peace जो सफेद रंग होता है वो किसका प्रतीक होता है truth होती है सच्चाई और peace होती है शांती ये सच्चाई और शांती का प्रतीक है and green color symbolizes greenery जो हमारा हरा रंग है वो हर्याली का प्रतीक है yes student अब मैंने आपको जैसे इसकी length width बता दी है इसमें जो color है वो बता दिये है मैंने आपको और ये color जो है किसका प्रतीक है वो बता दिया है अब ये जो बीच में circle है न मैं आपको अब इसके बारे में बताती हूं a circle of blue color is made in white color strips जो circle जो ये blue color का circle होता है ना flag के बीच में बना हुआ ये blue color का circle है जो white color की strip से बना हुआ है which is called ashok chakr इसको क्या कहते हैं इसको बोलती है ashok chakr there are 24 spokes in ashok chakr ashok chakr में कितनी spokes होती है 24 मतलब की इसमें 24 तिलिया होती है so students I hope you all have understand about our national flag अब आप सबको पता चल गया है अपने national flag के बारे में मैंने आपको हर चीज बताई है ये न सभी students को पता होनी चाहिए सभी जैसे किसी भी class का चाहे बच्चा है उन सबको हमारे जो national flag है तिरंगा उसके बारे में आपको हर चीज पता होनी चाहिए ये length width पता होनी चाहिए उसको और इसमें color पता होनी चाहिए जो बीच में blue color का अशोग चक्र है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए अब मैंने बिल्कुल deeply आपको समझाया है So student I hope you all have understand Thank you बटा